वर्ड नमबर 15 में मौझूद वईकुंट सोसाइटी में सांसद रंजन बेन भट की ग्रांट में से 20 लाख रुपयों के खर्श पर आसिसी रोड का खाद मूरत करवाया गया इस मौके पर सांसद रंजन बेन भट और विधायक शैलेश मेता विशेश तोर पर उपस्थित रहे शहर के सांसद रंजन बेन भट की ग्रांट में से वर्ड नमबर 15 की वईकुंट सोसाइटी में विकास के कारिया करवाये जा रहे है तरसल 20 लाख रुपयों के खर्च पर वहाँ पर RCC रोड तयार होने वाला है जिसका खाद मूरत आज विधायक शैलेश मेता और सांसद रंजन बेन भट की उपस्थिती में करवाया गया इस मौके पर वाड के पदाधिकारी, संगठन की टीम और कारियकरता भी बड़ी तादाद में उपस्थित रहे वैसे जब सांसद रंजन बेन भट इस रोड का खाद मूरत करने के लिए पहुँचे तब उन्हें पता चला कि इस सोसाइटी में विकास के कारिया के लिए गणा वकति या विस्तार नी मागनी यती वड़ोद्रा सहरमा सौथी मोटी सोसाइटी इन खासकने पूर्व विस्तार मकेवाई वैकून्ट सोसाइटी में इया पाणी ना बरावाने कारणे लोको दरेक चोमासामा एरांत अतादा त्यारे सांसत तरप्ती 20 लाक रुपिया जेवी ग्रांट आर्सीसी रोल माटे पड़ावा मावी एनू आजे खात मुरद्र अने तेज वकत ते इन अस्थानिक लोकोई मंदीर बाबत नीर रजुवात करी वर्षादी पाणी ने वर्षादी कास माटे ने रजुवात करी तातकाली कुँ बाव बाए मने बीजा 11 लाक 4 लाक वर्षादी कास माटे ने 7 लाक पेवर ब्लोक माटे आपी ने टोटल 31 लाक रुपिया सांसत नी ग्रांट माथी आप्या जे ओं आ विस्तार ना आगेवान तरीके काईंके वर्षो सुधी यानू में प्रतिनी दित्वा क इलेक्शन वर्ण नंबर पंदर मां वैकुन सोसाइटी आवेली छे खुब मोटी सोसाइटी छे औने वर्षाद मां आ सोसाइटी ने खुब अस विधा भुगवी पड़ती ती लोकों खुब हैरान परेशान हता औने एटले दरभावती ना धरार्शब्या आदनी ये सैले इलेक्शन वर्षादी गटर जो साथे साथे थाई जाई तो एमने एक विकास मड़ी जाई याने शुविधा थाई जाई एटले चार लाक रुप्या वर्षादी गटर मांटे पन फाडवा नू नक्की करूँ छे थोड़ों टुकडों सो मीटर नो आर्शेसी रोड नो र विकास ना काम माटे फाडवा छे वैकुन सोसाइटी ना लोकों ने खुब अभिननदन आपूछू जे तकलिप वेटवी पड़ी पड़ीती है या कदाज विकास ना काम करया पचे इमने नहीं आवे कॉर्परेटर ने खुब अभिननदन के पोताना विस्तार माँ सुवीधाना जे कामो करी रहा छे खुब-खुब सुबेचा खुब अभिननदन आपूछू दन्यवाद अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ असान बी आर जी न्यूज आपके मोबाइल स्क्रीन पर आज ही बी आर जी न्यूज की मोबाइल एप गूगल प्ले स्टोर और एप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुडे रहें